कि मालू कैसे आप लोग आज हम बना रहे हैं कीमा आलू बहुत मज़ेदार और टेस्टी सा इंजी थे यह मैंने आदा का पॉइल लिया और इसमें मैंने आदा कीमा डाल दिया और इसे अच्छी तना से पका रही है इसमें जो भी दोने के बार थोड़ा बहुत पानी है वह भी खुश्च हो जाएगा इसके बाद हम इसमें बाकी मसाले शामिल करेंगे है कि मसाले जो उलनर कीमा यदोमे डालेंगे लाल मिच पॉडर है उन्खतव comma हाफ टेबल स्पून दिनया पौडर है वन टेबल स्पून थिनिय कि भी है हाफ़ टी स्पून नमख कि अजाय का इसके रहावा इसके तक में मिच चृई में मसाले शामिल करूँगी अब इसमें में मसाले शामिल करूँगी इसके साथ ही हरी लिट्च प्राय मसाला यह इसी लिए हमसे मिल जाता है शॉप पैसे और ज़्यादा महिंगा भी नहीं होता है आप जितना बटा रखना चाहँ है कि प्रफलने के पाल जाद है न घुड़नों दो आपके वड़ाने के बिंद आप के लावा यह भी यह उत्य पास है यह बिंद रहें है लसन अद्रक और उसके लावा हरी मिर्चे यह सब चीजें मैने मिला के पीछ ली मैने दो बड़ी प्याजिंप looking वेंटिक रिकनARS फोड़ी को हंद गुर्टिक कपे ताया प्ВО, । डिक 되면 señor उसके वहां हम सब बने खोड़ और ये देखें बनके ये भून रहा है और मैं इसमें ये मसाला शामिल करूंगी अभी अब मैं इसमें ये लसन अधरत प्याज वगारा का जो पेस्ट है ये इसमें शामिल करूंगी ये लिखें मसाले दरने के बाद ये किमा हमें सोडी देर भून लिया है और अब हम इसमें प्यास लसन अधरत का पेस्ट तेमाटो पेस्ट सब चीजें इसमें शामिल है ये मैंने भी आपको बताएं कि इसमें डाल रहे हैं ये डालने के बाद भी इसे अच्छी तहां से अभ बहुत अक्सिस आएगा आप यू चाय कुझेगा वीडियो के हम तक मारे साथ रहेगा ये देखें हमारा किमा बुन्या शुरू हो गया मसाले डालने के लाद में अपसी तरह से बून लिया है अब मैं इसमें आलू शामिल करूंगी ये देखें हैं आप कितना मस्य का लग इसमें आलू शामिल कर रहे हैं ये इस तरह से थोड़े मुचे मुचे पीसी पाइट ही है इसको अच्छी तरह से बूम लेंगे ताकि सारे मसाले का जायका इस तरह से कीमे में शामिल हो चुका है इस तरह लगों में भी शामिल ही जाए और इसके बार हमें किलास पानी डालेंगे और इसके पकने लिए रखेंगे कि अच्छी तरीके से भूंगे और इसका कलर भी इतना अच्छा निकला है अब हम इसमें पानी शामिल करेंगे ना पानी जिसमें यह गर जाए कि मालू से सोजा उपर ही होगा पानी ताकि यह गर जाए और इसे अब हम धत्के रख देंगे कि मालू त्यार हो चुका है और इसमें हरी मिर्चे और हरा धन्या रा दिया है और इसे में डख कर रख दूंगी आज मिनट के लिए ताकि इसमें इसकी कुश्बू आजए और अब हम इसे सर्व करेंगे यह देखें हमारा हमने डिश आउट कर लिया है और यह बहुत मज़ेगा की मालू बना है आप इचाय कीजएगा नान के साथ सर्व कीजएगा दूाओं में याद रखिएगा जजाक अल्ला अल्हाफेज